हेलो दोस्तों, intelecto.in के यूट्यूब चैनल पे आपका स्वागत है। जैसा कि UPSSSC pet का एग्ज़ाम सितंबर माह तक कराया जाएगा, उसी के लिए हम जियोग्राफी से रिलेटेड कुछ इंपॉर्टेंट क्वेश्चन कराएंगे। ठीक है, आइए आप सब लोग जुड़िएगा, हम क्वेश्चन करते हैं, आगे देखते हैं। ठीक है, जैसा कि पहला क्वेश्चन हमने लिया है, भारत के लिए इंडिया शब्द का प्रयोग निम्नलिखित में से किसने दिया था? ठीक है, तो यह दिया था यूनानियों ने। ठीक है, या यूनान भाषा के इंडोई शब्द से भारत का नाम इंडिया पड़ा है। ठीक है, अगर यहीं पे बात करें कि भारत के अन्य कौन कौन से नाम हैं, तो पहला नाम देख लेते हैं भारत। ठीक है, दूसरा नाम हिंदुस्तान। ठीक है, हिंदुस्तान, और उसके बाद आर्यवर्त, और नेक्स्ट जम्बूद्वीप। ठीक है, जम्बूद्वीप। अब बात करते हैं इनके स्रोतों की, तो जो हमारे देश का नाम भारत पड़ा है वह ऋग्वैदिक काल के प्रमुख जन भरत के नाम पर हमारे देश का नाम भारत पड़ा है। ठीक है, अगर वायु पुराण के संदर्भ में बात करें तो शकुंतला और राजा दुष्यंत के पुत्र भरत थे, जिनके नाम पर हमारे देश का नाम भारत पड़ा है। ठीक है, और अगर हिंदुस्तान की बात करें तो मध्यकालीन इतिहासकार, अरबी फारसी इतिहासकार जो थे, उन्होंने हमारे देश को हिंदू या हिंद या हिंदुस्तान कहा है। ठीक है, हिंद या हिंदुस्तान कहा है। ठीक है, आर्यवर्त की बात करें तो हमारे देश में रहने वाले आर्य लोगों के नाम पर हमारे देश का नाम आर्यवर्त पड़ा है। यहीं पे जम्बूद्वीप की बात किया जाए तो भारतीय उपमहाद्वीप के जामुन के वृक्षों की अधिकता के कारण हमारे देश को जम्बूद्वीप नाम से भी जाना जाता था। ठीक है, अब नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। अगला है, संपूर्ण ग्लोब पर भारत की अवस्थिति है। ठीक है, तो संपूर्ण ग्लोब पे भारत की अवस्थिति क्या है देख लेते हैं इसको। ये रहा हमारा ग्लोब। ठीक है, ये है 0 डिग्री लाइन। ठीक है, यानी कि यह है 0 डिग्री लाइन है, और ये हम ऊपर से एक लाइन और खींच ले रहे हैं। ठीक है, ये है पूर्वी देशांतर, ये है उत्तरी अक्षांश। ठीक है, अब अगर बात करें ग्लोब पर भारत की स्थिति, तो भारत की स्थिति यहाँ पे पड़ती है। ठीक है, यहाँ पे, तो अब आपको पता ही होगा ये है उत्तर। ठीक है, और ये है पूर्व। ओके, अब यहाँ पे अगर भारत की स्थिति है तो भारत की स्थिति क्या होगी? उत्तरी पूर्वी गोलार्ध। ठीक है, यानी ऑप्शन नंबर बी बिल्कुल सही है। नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं।
भारत का क्षेत्रफल विश्व के क्षेत्रफल का कितना प्रतिशत है? ठीक है, तो जो भारत का क्षेत्रफल है वह विश्व के कुल क्षेत्रफल का 2.4% है। ठीक है, यही अगर भारत के क्षेत्रफल की बात किया जाए तो वह है 32,87,264 वर्ग किलोमीटर। ठीक है, ये भारत का क्षेत्रफल है। अगर भारत का क्षेत्रफल देखें कि भारत विश्व में क्षेत्रफल की दृष्टि से भारत का स्थान कौन सा है, तो भारत का स्थान है 7वां। ओके, अगर इसके यानी विश्व में पहले स्थान पर कौन है या शीर्ष में इसके ऊपर कौन है 6 देश, तो उनकी बात कर लेते हैं। तो नंबर 1 पर है रूस, ठीक है, उसके बाद है कनाडा, ठीक, उसके बाद है अमेरिका, अमेरिका है, और फिर चौथे नंबर पर चीन है, उसके बाद ब्राज़ील, ठीक, ब्राज़ील के बाद छठवें नंबर पर है ऑस्ट्रेलिया, और ऑस्ट्रेलिया के बाद भारत है। ठीक है, यहाँ पे ऑस्ट्रेलिया है, ऑस्ट्रेलिया के बाद हमारे देश भारत का स्थान आता है। ठीक है दोस्तों, नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। भारत कैसी आकृति वाला देश है? ठीक है, तो हमारे भारत की जो आकृति है वह चतुष्कोणीय है। ठीक है, कैसी है? चतुष्कोणीय। देख लेते हैं भारत को थोड़ा सा यहाँ पे, ओके, ये अब भारत के अगर हम सभी बिंदुओं को मिलाएंगे तो देखिए ऐसे करके भारत जो है चतुष्कोणीय आकृति में बना हुआ है। ठीक है, तो अगर पूछेगा क्वेश्चन कि भारत की आकृति कैसी है तो चतुष्कोणीय है। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। भारत की उत्तर से दक्षिण तक की लंबाई कितने किलोमीटर है? ठीक है, तो भारत की जो उत्तर से दक्षिण तक लंबाई है वो देखते हैं, कहाँ से? उत्तर से दक्षिण, ठीक है, यह भारत की लंबाई कितनी होगी, तो ये है 3214 किलोमीटर। ठीक है, अगर यहीं पे दूसरा क्वेश्चन बना दे कि भारत की पूर्व से पश्चिम तक की कुल लंबाई कितनी है, तो यह हो जाएगी 2933 किलोमीटर। ठीक है, कहाँ की? पूर्व से अगर पश्चिम तक की कुल लंबाई पूछे तो 2933 किलोमीटर, और अगर उत्तर से दक्षिण की पूछता है तो 3214 किलोमीटर। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं।
भारत में लगभग कितने गांव हैं? ठीक है, भारत में लगभग कितने गांव हैं अगर पूछे तो भारत में गांवों की संख्या है 6,41,000। ओके, अगर यहीं पे पूछ ले कि भारत में कुल कितने जिले हैं तो ये हैं 797 जिले। ठीक है, जिलों की संख्या अगर पूछ ले तो कितने हैं, जो जिले हैं भारत में वो हैं 797। राज्य तो आपको पता ही होगा, जैसा कि 28 राज्य हैं और 8 केंद्र शासित प्रदेश हैं। ठीक है, अगले क्वेश्चन की बात कर लेते हैं। भारत की मुख्य भूमि का विस्तार दक्षिण से उत्तर की ओर किन अक्षांशों के मध्य है? ठीक है, दक्षिण से उत्तर के बीच किस अक्षांशों के मध्य है भारत की अगर बात करें तो वह है 8 डिग्री 4 मिनट उत्तरी अक्षांश से लेकर के 37 डिग्री 6 मिनट उत्तरी अक्षांश तक। ठीक है, मुख्य भूमि की बात हो रही है तो जैसे देख लेते हैं, ये हमारा ग्लोब है, यहाँ से ठीक है भूमध्य रेखा यानी 0 डिग्री लाइन है। अब इसी के ऊपर अगर बात करें तो यहाँ से कर्क रेखा गई है, ठीक है, और जो भारत के बीचों बीच से होकर जाती है। ठीक है, अब यहाँ पे भारत है मान लो, अब भारत ये 0 डिग्री है, इसके जस्ट ऊपर 8 डिग्री से मुख्य बिंदु भारत का शुरू होता है। ठीक है, 8 डिग्री 4 मिनट से मुख्य भूमि भारत की शुरू होती है। ठीक है, अगर मुख्य भूमि की बात ना करके सबसे दक्षिणी भूमि की बात करें तो वह होती है 6 डिग्री 4 मिनट से, जो अंडमान निकोबार में है। ठीक है, तो समझ में आ ही गया होगा आपको कि अगर बात करें भारत के मुख्य भूमि का विस्तार दक्षिण से उत्तर की ओर किन अक्षांशों के बीच है, तो 8 डिग्री 4 मिनट उत्तरी अक्षांश से लेकर के 37 डिग्री 6 मिनट उत्तरी अक्षांश तक। ठीक है, अगर यही बात कर लें कि कितने डिग्री पूर्वी देशांतर के मध्य भारत है तो वो हो जाएगा हमारा 68 डिग्री 7 मिनट से लेकर के कितना हो जाएगा 97 डिग्री 25 मिनट। ठीक है, ओके, ये पूर्वी देशांतर की बात आ गई। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। भारत का सबसे दक्षिण बिंदु किस राज्य में अवस्थित है? ठीक है, तो भारत का जो सबसे दक्षिण बिंदु कहा जाए तो वो है अंडमान निकोबार द्वीप समूह में। ठीक है, अगर यहीं पे बात किया जाए कि भारत के मुख्य भूमि का दक्षिणी बिंदु कौन सा है तो वो हो जाएगा कन्याकुमारी, जो कि तमिलनाडु राज्य में पड़ता है। ठीक है, अगर यहीं पे बात कर ले कि भारत का सबसे पूर्वी बिंदु कौन सा है तो किबिथू हो जाएगा, जो अरुणाचल प्रदेश में पड़ता है। और अगर उत्तरी बिंदु की बात करें तो वो हो जाएगा इंदिरा कॉल, लद्दाख में पड़ता है। और पश्चिमी जो है गौर माता या गुहार मोती कहते हैं उसे, वो पड़ता है आपका गुजरात में। ठीक है, इनको देख लेते हैं एक बार। यहाँ पे ये हमारा भारत है। ठीक है, ठीक है, ऐसे समझ लेते हैं नॉर्मली सा। देखो अगर सबसे उत्तरी बिंदु की बात करें, ठीक है, सबसे उत्तरी बिंदु तो यहाँ पे पड़ता है इंदिरा कॉल, ठीक है, कहाँ पे? लद्दाख में, ठीक है। अगर सबसे उत्तरी की बात करें, ओके, अगर मुख्य भूमि का सबसे दक्षिणी पूछे तो वो पड़ता है कन्याकुमारी, ठीक है, जिसका दूसरा नाम कैप कैमोरिन भी है, ठीक है, कन्याकुमारी, और इसी का दूसरा नाम क्या है? कैप कैमोरिन, ठीक है। अगर यहीं पे बात करें सबसे पूर्वी बिंदु कौन है, तो यहाँ पे अरुणाचल प्रदेश का एक गांव है जिसका नाम है किबिथू। क्या नाम है? किबिथू, ओके। तो ये सबसे पूर्वी गांव या पूर्वी बिंदु है भारत का, ठीक है। अगर यहीं पे सबसे पश्चिमी की बात कर ले तो ये है गुजरात में गौर माता या गुहार मोती, ठीक है, गौर माता या गुहार मोती, जो कि गुजरात राज्य में पड़ता है, ठीक है, कच्छ जिले में ये पड़ता है, ठीक है। अब अगला क्वेश्चन देखते हैं, ओके। अगला क्वेश्चन है, भारत के मुख्य स्थलीय भूमि की अक्षांशीय शुरुआत होती है, ठीक है, मुख्य स्थलीय भूमि की अक्षांशीय शुरुआत होती है तो वो कितने से होती है? तो जो मुख्य स्थलीय भूमि की शुरुआत होती है वो होती है 8 डिग्री 4 मिनट से, जैसा कि हम पिछले क्वेश्चन में बता भी चुके हैं, ठीक है। तो <clears throat> कहाँ से होती है? 8 डिग्री 4 मिनट से, ठीक है। तो अगर यहीं पे अगर मुख्य भूमि ना हो, अगर पूछ ले कि भारत के भूमि की शुरुआत कहाँ से होती है, यानी कुल भूमि की, तो ठीक है, तो वो होगी 6 डिग्री 4 मिनट से, लेकिन अगर मुख्य भूमि पूछे है तो वो हो जाती है 8 डिग्री 4 मिनट से, ओके। अब नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। जैसे तट रेखा पर भारत के कितने राज्य अवस्थित हैं, ठीक है, तट रेखा पर भारत के कितने राज्य अवस्थित हैं, तो इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी, ठीक है। तट रेखा पर 9 राज्य स्थित हैं। कौन कौन से हैं, एक तरफ से चलते हैं। गुजरात है सबसे ऊपर, उसके बाद महाराष्ट्र है, उसके नीचे गोवा, गोवा के नीचे कर्नाटक, फिर केरल, फिर तमिलनाडु, तमिलनाडु के बाद आंध्र प्रदेश, उड़ीसा और पश्चिम बंगाल। चलिए इनको देख लेते हैं। 9 जो राज्य हैं ये कौन कौन से हैं। यहाँ पे गुजरात पहले नंबर पे है, मतलब गुजरात, ठीक है। और उसके बाद हमको मिल जाता है महाराष्ट्र, यानी महाराष्ट्र जो राज्य है, ठीक है, तटीय सीमा पे। उसके बाद गोवा, ठीक है, गोवा के बाद कर्नाटक, कर्नाटक के बाद केरल, ठीक है, तमिलनाडु, तमिलनाडु के ऊपर आंध्र प्रदेश, ठीक है, आंध्र प्रदेश के बाद उड़ीसा और फिर पश्चिम बंगाल, ठीक है, पश्चिम बंगाल। तो ये 9 राज्य हैं जो तटरेखा पर स्थित हैं, ठीक है। कहाँ पे स्थित है? तटरेखा पर, ये 9 राज्य। ओके, अगला क्वेश्चन देखते हैं। भारत की मुख्य भूमि की तटरेखा की लंबाई कितनी है? ठीक है, भारत के मुख्य भूमि की तटरेखा की जो लंबाई है वह कितनी है? तो वो उसकी लंबाई कितनी है? 6100 किलोमीटर, ठीक है। मुख्य भूमि में ये भारत का इतना हिस्सा आएगा, ठीक है। ये अगर इस लंबाई की बात करें, इस लंबाई की, तो ये है 6100 किलोमीटर, ठीक है। अगर इसमें जोड़ दे कि द्वीपों सहित, ठीक है, क्योंकि द्वीप में भी तटीय क्षेत्र आते हैं, तो द्वीपों सहित अगर पूछ ले तो द्वीपों सहित जोड़ के कितनी हो जाएगी? 7516 किलोमीटर, ठीक है, द्वीपों सहित 7516। अगर मुख्य तटरेखा की लंबाई पूछे तो 6100 किलोमीटर। अगर स्थलीय सीमा की, केवल स्थलीय सीमा की बात कर दे कि लंबाई कितनी है, तो वो हो जाएगी 15,200 किलोमीटर, ठीक है। केवल स्थलीय सीमा की अगर बात करें तो वो हो जाएगी 15,200 किलोमीटर, ठीक है। और अगर टोटल पूछ ले कि टोटल कितनी है, तो इन सबको ऐड करके आप आसानी से बता सकते हैं, ठीक है। अगला क्वेश्चन देख लेते हैं। जैसा कि क्वेश्चन नंबर 12 है, भारत की सबसे लंबी तटरेखा वाला राज्य कौन सा है? ठीक है, भारत का सबसे लंबी तटरेखा वाला जो राज्य है वह है गुजरात, ठीक है। गुजरात सबसे लंबी तटरेखा वाला राज्य है। कितनी लंबी है इसकी तटरेखा? वो है 1214 किलोमीटर, ठीक है। अगर यहीं पे पूछा जाए कि भारत का दूसरी सबसे लंबी तटरेखा वाला राज्य कौन सा है, तो दूसरा जो है वो है आपका आंध्र प्रदेश, ठीक है, दूसरा सबसे लंबी तटरेखा बनाने वाला। और अगर तीसरे की बात कर ले तो तमिलनाडु है, ठीक है। अगर यहीं पे क्वेश्चन पूछ ले कि सबसे छोटा राज्य कौन है जिसकी तटरेखा की लंबाई सबसे कम है, ठीक है ना, तो वह है गोवा, ठीक है, गोवा, ठीक है, राज्य की जो तटरेखा की लंबाई है वह सबसे कम है, ठीक है। गोवा राज्य के तटरेखा की लंबाई सबसे कम है, ओके, सबसे कम है, ठीक है। तो इसकी लंबाई कितनी है? 101 किलोमीटर, सिर्फ 101 किलोमीटर गोवा की। तो सबसे कम, ठीक है, जो लंबी तटरेखा वाला राज्य है वह गोवा है, और सबसे अधिक की बात करें तो गुजरात है, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं।
भारत की सबसे लंबी स्थलीय सीमा किस देश के साथ लगती है? ठीक है, भारत के सबसे लंबी स्थलीय सीमा की बात करें तो वो बांग्लादेश के साथ लगती है, 4096.6 किलोमीटर लगती है। अगर यहीं पे बोल दे कि भारत की दूसरी सबसे लंबी स्थलीय सीमा वाला देश कौन सा है, ठीक है, तो वो देश है चीन। ठीक है, अगर तीसरे की बात करें तो वो पाकिस्तान। आइए देख लेते हैं इसको कि जो भारत की सीमा है किसके साथ सर्वाधिक लगती है। ठीक है, तो यहाँ पे जो बांग्लादेश है, ठीक है, उसी की सीमा सबसे लंबी है। ठीक है, कितने किलोमीटर है? 4096 किलोमीटर है। ठीक है, और दूसरे नंबर पे कौन है? चीन है। ठीक है, इसकी कितनी है? 3488 किलोमीटर। ठीक है, ये पूरा चीन की सीमा बनाता है और ये पूरा गोल गोल घूम के ये बांग्लादेश की बनाता है। और तीसरे नंबर पे पाकिस्तान है। पाकिस्तान की लंबाई, जो सीमा की लंबाई है भारत के साथ, वो कितनी है? तो वह है 3323 किलोमीटर। ठीक है, ठीक, सबसे लंबा बांग्लादेश की सीमा भारत के साथ। नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं, भारत की सीमा कितने देशों के साथ लगती है? ठीक है, अगर भारत की सीमा की बात करें कितने देशों के साथ लगती है, यानी पड़ोसी देश कौन से हैं, तो वो हैं 7। ठीक है, आप सबको पता ही होगा कौन कौन से हैं। पाकिस्तान है, अफगानिस्तान है, ठीक है, चाइना है, नेपाल है और भूटान है, म्यांमार, ठीक है, बांग्लादेश। तो चलिए देखते हैं कौन कौन से देश हैं। तो यहाँ पे आपको पता ही होगा, यहाँ पे पाकिस्तान पड़ता है, ठीक है, पाकिस्तान के साथ भारत सीमा साझा करता है। ठीक है, और दूसरे नंबर पर अफगानिस्तान के साथ सीमा साझा करता है, अफगानिस्तान के साथ, अफगानिस्तान। ठीक है, तीसरे नंबर पे चीन के साथ भी साझा करता है। फिर यहाँ पे नेपाल है, नेपाल के साथ, भूटान के साथ, ठीक है, इधर म्यांमार पड़ जाता है, म्यांमार के साथ, और उसके बाद बांग्लादेश के साथ, बांग्लादेश। ठीक है, अगर कितनी कितनी सीमा साझा करता है तो ये भी हम नोट कर देते हैं, आप लोग फटाफट नोट कर लीजिएगा इसको। ठीक है, पाकिस्तान के साथ 3323 किलोमीटर करता है। अफगानिस्तान के साथ सबसे छोटी सीमा, ठीक है, यहाँ पे अगर बड़ी के पूछे तो बांग्लादेश, सबसे छोटी की बात करें तो अफगानिस्तान के साथ कितना, तो 106 किलोमीटर। ओके, अब चीन के साथ बात करें कितनी सीमा साझा करता है, कितने किलोमीटर, तो ये है 3488 किलोमीटर, जैसा पिछले क्वेश्चन में बताया भी गया है। और नेपाल के साथ कितना करता है, तो नेपाल के साथ ये इसके साथ 1751 करता है, ठीक है, 1751 किलोमीटर, ठीक है। और भूटान के साथ 699 किलोमीटर। और म्यांमार की बात करें तो इसके साथ 1643 किलोमीटर करता है। बांग्लादेश की भी पिछले क्वेश्चन में बता चुके हैं, तो ये कितना 4096, ठीक है, ये चीज़। नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं, ठीक है, कौन सा राज्य तीनों तरफ से बांग्लादेश से घिरा हुआ है? ओके, तो अगर बांग्लादेश से तीनों तरफ से घिरे हुए राज्य की बात करें तो वह राज्य है त्रिपुरा, ठीक है। आज पहली क्लास थी, ठीक है, आज के क्लास में सिर्फ इतने ही क्वेश्चन हम लेके आए थे, ठीक है। ये सारे क्वेश्चन UPSSSC pet exam के लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट है। इन सभी क्वेश्चनों को देखिए और हमारे साथ यूट्यूब पर जुड़िए। धन्यवाद।